नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 25 जनवरी 2022 के डेली न्यूज़ एनालिसिस में आपका स्वागत है। देखते हैं कौन-कौन सी न्यूज़ डिस्कस करेंगे। पहली न्यूज़ है, Pakistan sends India a plea by Hindu body for air pilgrimage. Pakistan के अंदर जो पाकिस्तान हिंदू काउंसिल है, इसने इंडिया को एक प्रपोजल भेजा है कि कम से कम पिलग्रिम्स के मूवमेंट को आप इफेक्ट मत करिए, इंडिया से पिलग्रिम्स आ सके पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान से हिंदू पिलग्रिम्स इंडिया के अंदर जा सके भगवान के दर्शन के लिए। तो इस प्रकार की प्लिया आई है, इसके बारे में बात करेंगे। फिर टेंपल में जो प्रसाद बढ़ता है, जो खाना वगैरह खिलाया जाता है डिवोटीज को, उसके लिए भोग सर्टिफिकेट तमिलनाडु के अंदर लाया गया है, blissful hygienic offering to God. Actually में ये जो भोग सर्टिफिकेट है ये फसाई ने शुरू किया है, तो इस रिस्पेक्ट में एक इंफॉर्मेशन इसको देखेंगे। इंडिया में इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग के टारगेट को थोड़ा सा नीचे किया गया है, ठीक है। पहले टारगेट 2025 तक 400 बिलियन डॉलर का था, अब 300 बिलियन डॉलर किया जा रहा है, लेकिन अब भी बहुत हाई है। किस प्रकार से है इसको देखेंगे। फिर Smriti Mandhana जी को ICC women's cricketer of the year का खिताब मिला है, इस पर्टिकुलर न्यूज को एनालाइज करने की कोशिश करेंगे। देन यहाँ पे म्यूटनी हो गई है Burkian faso में, तो Burkian faso का नक्शे को देखेंगे, म्यूटनी में क्या हुआ इसको समझने की कोशिश करेंगे। 24 जनवरी था नेशनल Girl child day, इसके बारे में बात करेंगे। चाइना ने बावन एयरक्राफ्ट, 52 एयरक्राफ्ट चाइना के, सॉरी ताइवान के एयर डिफेंस आइडेंटिफिकेशन जोन में भेजे, इस न्यूज के बारे में बात करेंगे। और यूक्रेन की क्राइसिस और टेंस हो गई है, चूंकि रशिया ने बहुत सारा ट्रूप और आर्मर का डिप्लॉयमेंट कर रखा है यूक्रेन बॉर्डर पे, तो नाटो ने भी अपने प्लेन्स, शिप्स को ईस्टर्न यूरोप में स्टैंड बाई में रखा है कि अगर कोई क्राइसिस शुरू हो जाती है तो उस हिसाब से रिस्पॉन्ड किया जाएगा। वैसे मैं आपको बता दूं कि नाटो के ट्रूप्स एक्टिवली आके रशिया से लड़ने वाले नहीं है, वो बैक एंड से यूक्रेन को सपोर्ट देंगे, ठीक है। सीधे सीधे वो आके रशिया से लड़ेंगे, इस बात के चांसेस बहुत कम है। तो इतनी बातें मैं यहाँ पे आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर ले, Telegram Group ज्वाइन कर ले, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। And if possible for you please click the join button दोस्तों, that is specifically very helpful. तो पहली news, Pakistan Hindu leader proposes flights for pilgrims to India. देखिए, इंडिया और पाकिस्तान में के बीच में काफी लंबे समय से बैन लगा हुआ है, किस चीज के ऊपर? ट्रेड के ऊपर, ट्रेवल के ऊपर। दुनिया भर के टूरिस्ट घूमते फिरते दिखते हैं आपको, इंडिया के व्लॉगर सीरिया तक पहुंच जाते हैं, लेकिन पाकिस्तान में कोई व्लॉग बनाता आपको नहीं दिखता है, ना ही कोई पाकिस्तानी ट्रेवलर इंडिया में घूमता हुआ नजर आता है। उसका रीजन ये है कि ट्रेवल और ट्रेड दोनों इंडिया पाकिस्तान के बीच में बंद है। अब इन बंद होने के बीच में एक बॉडी है पाकिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान के हिंदुओं को रिप्रेजेंट करती है, नाम है पाकिस्तान हिंदू काउंसिल। इसने ये प्रपोज किया है कि कम से कम हिंदू, मुस्लिम और जो सिख पिलग्रिम्स है, जो बाई एयर ऑब्वियसली बात है पाकिस्तान से इंडिया आना चाहते हैं, इंडिया से पाकिस्तान आना चाहते हैं, उनको ट्रेवल करने दिया जाए। अब इसके लिए पाकिस्तान की जो सरकार है इस्लामाबाद ने, इसने प्रपोजल फॉरवर्ड किया पाकिस्तान के हाई कमिश्नर को दिल्ली में, और पाकिस्तान के हाई कमीशन ने ये प्रपोजल फॉरवर्ड किया किसको, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स को। हालाँकि इसमें बहुत सारे अप्रूवल अभी लगने हैं, इस प्रकार का प्रपोजल एक्सेप्ट होगा मुश्किल है, क्योंकि देखिए यहाँ पे सिक्योरिटी इश्यूज भी आ सकते हैं। पाकिस्तान की तरफ से जो हिंदू इंडिया के अंदर आएँगे, हो सकता है उनको आईएसआई ने ट्रेन किया हो, ठीक है ना, और वो पाकिस्तानी जासूस हो, there is always a possibility, कुछ भी हो सकता है। तो भारत सरकार ऑब्वियस सी बात है सारे चेक्स एंड बैलेंसेस के बाद ही यहाँ पे कोई डिसीजन या परमिशन देगी। ये जो रिक्वेस्ट आई है पाकिस्तान हिंदू काउंसिल की तरफ से आई है इनके चीफ पैटर्न रमेश वंकवानी की तरफ से, और इन्होंने बोला है कि भाई दो chartered flights Pakistan International Airways की आप लाहौर और कराची से इंडिया में जाने दीजिए। और इसके लिए पाकिस्तान की तरफ से तो अप्रूवल ऑलमोस्ट आ ही गया है, इंडिया की तरफ से अप्रूवल आना बाकी है। वैसे देखा जाए तो हालात बाकी बहुत ज्यादा खराब है। श्रीनगर से शारजाह की फ्लाइट जो नवंबर 2021 में शुरू हुई है, इसको पाकिस्तान ने बोल दिया है कि भाई आप पाकिस्तानी एयर स्पेस के ऊपर से नहीं उड़ेंगे, ठीक है। तो कुल मिला के कुछ इस प्रकार के जो आप कह सकते हो चेक्स हैं, रिस्ट्रिक्शंस हैं, वो लगे हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल इंडिया को पचास हजार मीट्रिक टन जो गेहूँ था वो भेजना था अफगानिस्तान के अंदर, पाकिस्तान ने मना कर दिया हम नहीं भेजने देंगे। तो यही सब चीजें हैं। अच्छा, अगर मान लीजिए कि यहाँ पे जो प्रपोजल आया पाकिस्तान हिंदू काउंसिल का एक्सेप्ट हो जाता है, तो पहली पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की फ्लाइट होगी जो कि 2019 के ऑपरेशंस के बाद उड़ेगी, और पहली पिलग्रिम फ्लाइट होगी जो उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर अब तक उड़ेगी। चूँकि देखिए अभी तक इंडियन पिलग्रिम हो चाहे पाकिस्तानी पिलग्रिम हो, यानी इंडियन हिंदू मुस्लिम्स हो जो कि पाकिस्तान के अंदर किसी रिलीजियस साइट पे जा रहे हो, या पाकिस्तानी हिंदू मुस्लिम्स हो जो कि इंडिया के अंदर किसी रिलीजियस साइट पे आ रहे हैं, इन दोनों ही केसेस में 1974 के प्रोटोकॉल एक्सचेंज एग्रीमेंट के हिसाब से ये पिलग्रिम्स वाघा अटारी बॉर्डर पे बॉर्डर क्रॉस करते थे, फ्लाइटों के थ्रू नहीं आते थे। तो अब फ्लाइटों के थ्रू आ जाएँगे अगर प्रपोजल एक्सेप्ट हो जाता है। प्रपोजल एक्सेप्ट होना देखिए थोड़ा मुश्किल है। ये जो पाकिस्तान हिंदू काउंसिल है ये ऑब्वियस सी बात है और भी देशों से हिंदूज की विजिट कंडक्ट करवाता है पाकिस्तान के अंदर। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखो तो Hindu pilgrims from UK, UAE, Spain और बाकी जो कंट्रीज है वो पास्ट कुछ हफ्तों में पेशावर के थ्रू पीआईए चार्टर से विजिट करने गए श्री परमहंस महाराज मंदिर को, जो कि रिमोट खैबर पख्तूनख्वा डिस्ट्रिक्ट में है। और इंडियन पिलग्रिम्स जब जाते थे तो वो वाघा बॉर्डर फुट से आते थे और फिर लाहौर से फ्लाइट लेते थे पेशावर की, जो कि आपको पता होना चाहिए अमृतसर और लाहौर ऑलमोस्ट एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ है। जैसे आप अमृतसर क्रॉस करते हो पाकिस्तान में घुसते हो, आप लाहौर पहुँच जाते हो, लाहौर मेन सिटी में कुछ किलोमीटर ही आगे है। तो लेट्स सी इस प्रपोजल का क्या होता है। वैसे तो चांसेस बहुत कम है। अगस्त 2019 जब इंडिया ने आर्टिकल 370 रिवोक किया था, उसके बाद से इंडिया पाकिस्तान के रिश्ते बहुत खराब है। ऑब्वियसली बात है पाकिस्तान बहुत सारा रिटेलिएटरी एक्शन ले रहा है और एक रिटेलिएटरी एक्शन ये है कि भैया इंडिया के ये जो आपके पिलग्रिम्स हैं, ट्रेवल है, इसको बंद करो। पचास हजार मैट्रिक टन ऑफ वीट जो कि हम अफगानिस्तान को भेजना चाहते हैं वाया वाघा बॉर्डर, इसमें भी बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए गए हैं। हालांकि करतारपुर कॉरिडोर चालू है, कुछ India Pakistan confidence building measures चालू है, जैसे कि अभी भी इंडिया पाकिस्तान जो एक दूसरे के प्रिजनर्स को रखते हैं उसकी लिस्ट को एक्सचेंज करते हैं, दोनों अपने न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस की लिस्ट को एक्सचेंज करते हैं न्यू ईयर पे। तो ऐसा नहीं है कि रिश्ते बिल्कुल बंद है, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मैटर बहुत लिमिटेड बेसिस पे काम भी कर रहे हैं। अभी के लिए देखा जाए तो दिल्ली और इस्लामाबाद में जो एक दूसरे की एम्बेसी है वहां पे हाई कमिश्नर्स तक नहीं है, हाई कमिश्नर से एक जूनियर ऑफिसर है। ओके, जिसे बटू इंडियन नेबरहुड रिलेशंस में आप चीज आपको काम आएगी। इंडिया ने वैसे भी पिछले साल अपने स्टाफ को पाकिस्तानी एम्बेसी में हाफ कर दिया था। आपको याद होगा कि हमारे कुछ जवानों को पाकिस्तान की आर्मी कह लीजिए या पुलिस कह लीजिए, जो भी हो, उनकी सीक्रेट सर्विस उसने सीक्रेट तरीके से अगवा कर लिया, उनको मारा पीटा। तो उसके बाद से इंडिया ने डिसीजन लिया था कि हम अपने स्टाफ को 50% कट डाउन कर देंगे। नेक्स्ट चलते हैं भोग सर्टिफिकेशन फॉर प्रसादम। दोस्तों अगर अब तक आपने लाइक का बटन नहीं दबाया है तो प्लीज दबा के जाइएगा। देखिए चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन साहब ऑफ तमिलनाडु, इन्होंने Hindu religious and charitable endowment department को अप्रिशिएट किया है कि इन्होंने भोग सर्टिफिकेशन फॉर प्रसादम को एक्सेप्ट किया। देखिए तमिलनाडु के टेम्पल्स के अंदर और देश में जहां जहां पे भी मंदिर है वहां पे पहले तो प्रसाद चढ़ाया जाता है, खाना चढ़ाया जाता है भगवान को, और उसके बाद अब ऑब्वियस सी बात है भगवान तो खाएंगे नहीं, उनकी मूर्ति तो खाएगी नहीं, तो वो प्रसाद उसके बाद भक्तों के बीच में बांट दिया जाता है। और इसके लिए देखिए तो एक अन्ना धनम स्कीम है आपकी तमिलनाडु के अंदर, जहां पे 314 टेम्पलों में खाना और प्रसाद बांटा जाता है। अब इस खाने की सेफ्टी, सिक्योरिटी, प्योरिटी और हाइजीन के लिए एक स्कीम है फसाई की, blissful hygienic offering to God. तो अभी स्टालिन साहब 15 टेम्पल्स के एग्जीक्यूटिव ऑफिसर से मिले एक इवेंट पे, सचिवालय में ये इवेंट हुआ था तमिलनाडु की, और वहां पे blissful hygienic offering to God ये भोग सर्टिफिकेट्स दे दिए इन टेम्पल्स को। ये सर्टिफिकेट किसने इशू किए? फसाई ने इशू किए, food safety and standard authority of India. तो अब इन सर्टिफिकेट्स का मतलब क्या? इन सर्टिफिकेट्स का मतलब यह है कि जिन 15 टेम्पलों को यहाँ पे सर्टिफिकेट दिया गया है, यहाँ के खाने को ऑफिशियली चेक करके, ऑडिट करके फसाई ने सर्टिफाई किया है कि that it is safe, hygienic and safe to consume. 2018 में ये फसाई लॉन्च किया गया था। काम क्या है? देखिए भोग, एक्चुअली भोग प्लेटफॉर्म फसाई द्वारा 2018 में लॉन्च किया गया था। फसाई के मैं बारे में अलग से बताऊंगा। फसाई क्या है? It is a statutory autonomous body under food safety and standards act. तो चूंकि एक एक्ट के अंदर बनाया गया है फसाई, इसलिए एक स्टैट्यूटरी बॉडी होगा। Ministry of health and family welfare के अंदर आता है। जॉब क्या है इसकी? It is responsible for protecting and promoting public health through the regulation and supervision of food safety. ठीक है, तो फूड सेफ्टी के लिए हमारे देश में बॉडी है फसाई।
फसाई ने 2018 में लॉन्च किया Bhog, blissful hygienic offering to God. मतलब टेम्पल्स में जो प्रसाद चलाया जाएगा भगवान को, खाना भी अगर टेंपल में बढ़ता है तो पहले भगवान को समर्पित किया जाता है, उसके बाद लोग खाते हैं। ओके, तो जो लोग खा रहे हैं अल्टीमेटली वो फ्रेश रहे, फूड सेफ्टी और हाइजीन मेंटेन रहे, सर्विंग कैसी होगी फ्रूट की, ओवरऑल ये सॉरी फूड की, फूड के बनाने के लिए रॉ मटेरियल्स कैसे सोर्स किए जा रहे हैं, इन सब चीजों के रिस्पेक्ट में यहाँ पे ओवरऑल एक ऑडिट होता है। ट्रेनिंग भी दी जाती है फूड हैंडलर्स को बेसिक फूड सेफ्टी के लिए भोग प्रोग्राम के अंदर। ठीक है भाई, तो और अगर भोग सर्टिफिकेशन मिल जाता है, मतलब एक जगह एक टेम्पल में जो भी खाना बनाया जा रहा है, कुक किया जा रहा है, हैंडल किया जा रहा है, उसके लिए बेसिक ऑडिट कंडक्ट किया जा चुका है, उसको चेक किया जा चुका है। GS paper three food management में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है national celebrated national girl child day. देखिए नेशनल Girl child day पूरे देश में सेलिब्रेट किया जाता है 24 जनवरी को। ऑब्जेक्टिव क्या है? To provide support and opportunities to the girls in India. तो गर्ल्स चाइल्ड के राइट्स के बारे में अवेयरनेस प्रमोट करना और गर्ल एजुकेशन की इंपॉर्टेंस को लोगों को पॉइंट आउट करना, उनकी हेल्थ और न्यूट्रिशन के बारे में लोगों को अवेयर करना, ये सब काम होता है, ये सब ऑब्जेक्टिव्स हैं नेशनल Girl child day के। इंडिया के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर जेंडर डिस्क्रिमिनेशन एक प्रॉब्लम है, इंडिया के अंदर बिल्कुल प्रॉब्लम है। इसीलिए इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए 2008 में नेशनल Girl child day चलाया गया था, ministry of women and child development के द्वारा 24 जनवरी को मनाया जाता है। ठीक है भाई, सिंपल सी न्यूज है। एक और ऑब्जेक्टिव है इस पर्टिकुलर डे का कि भाई एक गर्ल चाइल्ड के सामने जो इनइक्वालिटीज आती है उनके बारे में बताना और लोगों को एजुकेट करना कि आप इनइक्वालिटीज को कम करो, लोगों को एजुकेट करना कि भाई गर्ल की एजुकेशन ओवरऑल सोसाइटी के फेवर में है, उनको वैल्यू देना, उनको रिस्पेक्ट देना, सोसाइटी का जो नजरिया है गर्ल्स के रिस्पेक्ट में उसको बदल देना, और इन सब चीजों से फीमेल फीटिसाइड कम होंगे, सोसाइटी का एटीट्यूड बदलेगा, सेक्स रेशियो कम हो रहा है जो उसके बारे में लोगों के अंदर अवेयरनेस आएगी। और सरकार ने बहुत से स्टेप्स ले रखे हैं गर्ल्स की कंडीशंस को इंप्रूव करने के लिए। यहाँ पे कुछ नाम लिखे हुए, save the girl child, Beti Padhao Beti Beti Bachao Beti Padhao, Sukanya Samriddhi Yojana, CBSE Udan scheme, free of subsidise education for girl child, reservation of women in college and universities, national scheme of incentive to girls for secondary education. तो ये कुछ स्कीम है जो एक दो पॉइंट्स के साथ अगर एग्जाम में कोट कर देंगे आपको एक दो नंबर एक्स्ट्रा मिल सकते हैं। GS paper on women empowerment में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है India can make 300 billion dollar electronics by 2026। देखिए पैंडेमिक के चलते कुछ अनफोर्सीन एंड अनप्रेसिडेंटेड चैलेंजेस आ गए जिसको हम पहले एक्सपेक्ट नहीं कर सकते थे, और उसके चलते ना चाहते हुए भी हमें नेशनल पॉलिसी ऑन इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर जो हमने टारगेट रखा था उसको कम करना पड़ रहा है। पहले नेशनल पॉलिसी ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स 2019 के अंदर टारगेट रखा गया था कि 400 बिलियन डॉलर्स इलेक्ट्रॉनिक्स का प्रोडक्शन करेंगे हम 2025 तक।
ठीक है, अगर आप नेशनल पॉलिसी ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स 2019 की बात करो तो यूनियन कैबिनेट में फरवरी 19 2019 में इसको अप्रूव किया था और ऑब्वियसली बात है उस समय किसी को भी ये आइडिया नहीं था कि कोरोना जैसी कोई चीज आ जाएगी। तो इसका जो पॉलिसी डॉक्यूमेंट था ये क्या एनविजन करता था कि इंडिया को ग्लोबल हब बनाया जाएगा इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम डिजाइन और मैन्युफैक्चरिंग का। हमें 400 बिलियन डॉलर का टर्नओवर जुटाना था 2025 तक, जो कि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी देगा एक करोड़ से लोगों को, उससे ज्यादा लोगों को। एक बिलियन मोबाइल हैंडसेट्स बनाना इंडिया के अंदर 2025 तक, इनेबलिंग इन्वायरमेंट बनाना इंडिया के अंदर इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री के लिए, और इसके साथ साथ एक सोवरेन पेटेंट फंड बनाया जाएगा। ये पेटेंट फंड प्रमोट करेगा, डेवलप करेगा और एक्वायर करेगा intellectual property in the ESDM sector. अब आप बोलोगे सोवरेन पेटेंट फंड क्या है, तो ये एक स्टेट लेड इन्वेस्टमेंट व्हीकल है जो जिसका काम है, जिसका इंटेंशन है एक्वायर करना इंपॉर्टेंट इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी एसेट्स, और ये नेशनल इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स को भी प्रमोट करता है। तो ये है national policy on electronics. Main चीज क्या थी, 400 बिलियन डॉलर्स का इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर 2025 तक। अब ये 400 बिलियन डॉलर कम करके कर दिया गया है 300 billion dollar by the end of 2026, मतलब 2025-26 तक 300 बिलियन डॉलर का इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्शन। क्योंकि देखिए ministry of electronics and information technology और इंडिया सेलुलर इलेक्ट्रॉनिक्स एसोसिएशन ने एसेस किया है कि पैंडेमिक के चलते इतना ज्यादा स्लो डाउन आ चुका है कि 400 बिलियन डॉलर के टारगेट को पूरा कर पाना मुश्किल होगा। लेकिन अगर आप 300 बिलियन डॉलर के टारगेट को भी देखो तो वो भी कम नहीं है, ऐसा यहां पे बता रहे हैं। 2015-16 में इंडियन, इंडिया में इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग का जो ओवरऑल आपके लो टर्नओवर था वो था 37.1 बिलियन डॉलर। 2020-21 में आ चुका है 67.3 बिलियन डॉलर। तो 67.3 बिलियन डॉलर से 300 बिलियन डॉलर भी पहुंचना अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज है। इसके लिए बहुत सारे क्वालिटेटिव इश्यूज को सॉर्ट आउट करना पड़ेगा, बहुत सारे क्वांटिटेटिव इश्यूज को सॉर्ट आउट करना पड़ेगा। ये क्या होते हैं, तो जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया के अंदर आप इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर को प्रमोट करने के लिए कोई एक रॉ मटेरियल इंपोर्ट कर रहे हो। हमने चाइना से बहुत सारे इंटीग्रेटेड चिप्स इंपोर्ट करते हैं, ताइवान से इंपोर्ट करते हैं, उन इंटीग्रेटेड चिप्स का इस्तेमाल करके हम इलेक्ट्रॉनिक के प्रोडक्ट बनाते हैं। तो ये इंटीग्रेटेड चिप जब इंपोर्ट होती है, इसके ऊपर कितना इंपोर्ट टैरिफ लगेगा, कितनी क्वांटिटी में इंपोर्ट कर सक, हो सकती है, इसके लिए सरकार समय समय पे पॉलिसीज लेके आती है, टैरिफ्स लेके आती है, कोटाज लेके आती है कि हाँ भाई इस प्रकार की चिप आप मैक्सिमम इतनी इंपोर्ट कर सकते हो, इसके ऊपर इतनी एंटी डंपिंग ड्यूटी लगेगी। तो इन सारे एस्पेक्ट्स को देखना पड़ेगा इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर के बूम कराने के लिए। ठीक है, तो 2025-26 तक 300 बिलियन डॉलर्स का टारगेट अचीव करना है इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग में। और इस डॉक्यूमेंट में लिखा है कि अगले हजार दिनों में जबरदस्त चेंजेस होंगे, जैसे कि इंपोर्ट टैरिफ में स्टेबिलिटी, इंपोर्ट टैरिफ को कम करना ताकि इंडिया में इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग बेस को सेटअप किया जा सके। अब ऑब्वियस सी बात है, इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर में लगने वाले सारे इक्विपमेंट्स, इनपुट्स, रॉ मटेरियल्स हमारे पास रेडिली अवेलेबल नहीं है, तो हमें बहुत सारे बाहर से इंडिया के अंदर इंपोर्ट करने पड़ते हैं। प्लस इंडिया के अंदर एक स्किल सेट डेवलप करना जिनको ये इलेक्ट्रॉनिक्स बनानी आती हो, और इसके लिए बेस्ट ये है कि फॉरेन मैन्युफैक्चरर्स इंडिया के अंदर आके अपनी कंपनी सेटअप करें।
अगर हम इतना कुछ कर लेते हैं तो डेफिनेटली हम अपने इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर को बढ़ा पाएंगे। और ऐसा बताया जा रहा है कि 2025-26 तक जो डोमेस्टिक डिमांड होगी इलेक्ट्रॉनिक्स की, वो होगी समवेयर अराउंड 180 बिलियन डॉलर की। तो अगर हम 300 बिलियन डॉलर का मैन्युफैक्चरिंग टारगेट पूरा कर लेते हैं तो हमारे देश के अंदर इलेक्ट्रॉनिक्स की जितनी डिमांड है वो हम हमारे देश से पूरी कर सकते हैं। हमें चाइना जैसी, ताइवान जैसी, साउथ कोरिया जैसी, फिलीपींस जैसी कंपनी से मंगाने का जरूरत, कंट्री से मंगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जीएस पेपर 2 और जीएस पेपर 3 में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है amid Ukraine crisis NATO sends planes ships to eastern Europe. देखिए ये न्यूज तो दिन के दिन रोज ही आ रही है। टेंशंस बढ़ गए हैं, रशिया ने एक हजार एक लाख ट्रूप्स डिप्लॉय कर रखे हैं, हैवी आर्मर डिप्लॉय कर रखा है। यूएस, ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया ने तो अपने डिप्लोमेट्स को बोला है कि आप कीव छोड़ दो, मतलब यूक्रेन की राजधानी छोड़ दो। फ्रांस ने अपने सिटीजन्स को बोला है कि अगर जरूरी ना हो तो यूक्रेन मत जाओ। हालांकि यूक्रेन के अंदर से और यूरोपियन यूनियन के अंदर से ये स्टेटमेंट निकल के आ रहा है कि भाई इतनी जल्दी आप डिप्लोमेटिक पर्सनल को विड्रॉ कर रहे हो, ये सही नहीं है। देखिए जब एक कंट्री और दूसरी कंट्री के बीच में जंग छिड़ जाती है तो जंग छिड़ने से पहले बहुत सारे डिप्लोमेट्स को विड्रॉ कर लिया जाता है, जो कि डिप्लोमेट्स को हॉस्टेज बना के निगोशिएट किया जा सकता है। तो इसके चलते यूएस, ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया ने अपने डिप्लोमेट्स को बुला लिया। अब इन्होंने अपने डिप्लोमेट्स को वापस बुला लिया है, इसका क्या मतलब निकलता है? इसका ये मतलब निकलता है कि सच में जो सिचुएशन है वो बहुत ज्यादा खराब है। हो सकता है ब्रिटेन, यूएस और ऑस्ट्रेलिया को इंटरनली ऐसा लग रहा हो कि रशिया यहां पे डेफिनेटली अटैक करेगा, और अगर रशिया यहां पे डेफिनेटली अटैक करेगा और वहां पे यूएस और ब्रिटेन मदद करते हैं यूक्रेन की, तो डेफिनेटली आप कह लो कि एक कंट्री बाय कंट्री इशू हो जाएगा। फिर यूएस ब्रिटेन के एम्बेसडर्स को रशिया कैप्चर करके एक निगोशिएटिंग बेट की तरह इस्तेमाल कर सकता है। तो ऐसे बहुत से फैक्टर्स प्ले में आ जाते हैं। हालांकि यूक्रेन जो कि यहाँ पे थोड़ा बहुत अकेला पड़ रहा है, यूरोपियन यूनियन का ये स्टेटमेंट आया कि एकदम से अपने डिप्लोमेट्स को यूक्रेन से निकालने की जरूरत नहीं है, इतनी जल्दी निकालने की जरूरत नहीं है। अभी देखें तो यूएस के जो टॉप डिप्लोमेट है एंटोनी ब्लिंकन साहब, इन्होंने अभी रिसेंटली अपने यूरोपियन यूनियन के काउंटर पार्ट से फोन पे बात की ब्रुसेल्स में, और इन्होंने बताया कि देखिए मैंने जो मीटिंग की थी Russian foreign minister Sergei Lavrov से, कुछ प्रॉपर यहाँ पे आउटकम नहीं निकल पाया है, मैं फिर से जल्दी ही उससे मीटिंग करके चीजों को सॉर्ट आउट करने की कोशिश करूंगा। यहाँ पे यूएसए यूरोपियन यूनियन के पार्टनर्स के साथ मिलकर और सैंक्शंस लगाने की बात कर रहा है रशिया के ऊपर। यूएस लेड नाटो अलायंस को यहां पे स्टैंड बाई पे रखा गया है ताकि कल की डेट में अगर कोई टेंशन आती है और किसी नाटो मेंबर के ऊपर खतरा आता है तो ऑब्वियस सी बात है नाटो प्ले में आ जाएगा। वैसे मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि नाटो एक्टिवली इन्वॉल्व होकर यूक्रेन के ऊपर इन्वेजन रोकेगा, इस बात के चांसेस बहुत ज्यादा कम है। फिर डेनमार्क, स्पेन और नीदरलैंड्स भी अपने फोर्स को मोबिलाइज कर रहे हैं। फोर्स को मोबिलाइज करना मतलब कंसोलिडेट करना, एक जगह पे स्टेशन करना। अब ये फोर्सेस वॉर के समय पे यूक्रेन की मदद करने आएंगी, इस बात पे थोड़ा डाउट है।
नेक्स्ट है भाई NATO, North Atlantic Treaty Organization, इसको नॉर्थ अटलांटिक अलायंस भी कहा जाता है। इंटर गवर्नमेंटल मिलिट्री अलायंस है, 27 यूरोपियन कंट्रीज है, दो नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज है, एक यूरेशियन कंट्री है, ठीक है। ये नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी को इंप्लीमेंट करते हैं जो 4 अप्रैल 1949 को साइन हुई थी। नाटो का हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स बेल्जियम में। नाटो में बात की गई collective defence under article 5 NATO की फाउंडिंग ट्रीटी का जो है, मतलब जो नाटो की फाउंडिंग ट्रीटी है वाशिंगटन ट्रीटी, तो article 5 of the Washington treaty में बात की गई है कलेक्टिव डिफेंस की। मतलब अगर नाटो के एक मेंबर के ऊपर अटैक होता है तो उसको सारे मेंबर्स के ऊपर अटैक माना जाएगा और प्रोटेक्ट करने आएँगे बाकी सारे मेंबर्स उस मेंबर को। लेकिन इस प्रकार के सिद्धांत फर्जी हो चुके हैं। एक ऐसा ही एग्जाम ऑर्गेनाइजेशन है CSTO, collective security treaty organisation. इसमें आर्मेनिया मेंबर था और इसका बाप था रशिया। आर्मेनिया के ऊपर अटैक हुआ अजरबैजान के द्वारा, टर्की खुले आम यहाँ पे अजरबैजान को सपोर्ट दे रहा था, टर्की एक नाटो मेंबर है, लेकिन तब भी रशिया सीएसटीओ को प्रोटेक्ट करने के लिए नहीं आया। एक रीजन ये बता रहा था कि रशिया को अजरबैजान को वेपन्स बेचने। तो इस प्रकार की ट्रीटीज ऑब्वियस सी बात है, मतलब नहीं है इनका, ये बस पेपर में ही रहती हैं। अच्छा, नाटो की बात की जाए तो नाटो ने बहुत सारे कलेक्टिव डिफेंस मेजर्स लिए हैं। सीरिया में कलेक्टिव डिफेंस मेजर्स लिए गए हैं, रशिया यूक्रेन में लग रहा है प्राइमा फेसी कि यहाँ पर नाटो मदद कर सकता है यूक्रेन की। तो ये सब चीजें हैं यहाँ पर। ये नाटो के मेंबर्स हैं, आपको मैं पीपीटी अवेलेबल करवा दूँगा, आप बाद में देख सकते हैं। GS paper two international relations में न्यूज आपको काम आएगी। Burkian faso में एक प्रॉब्लम हो गई, Burkian faso के सोल्जर्स ने अपने प्रेसिडेंट को ही बंदी बना लिया। तो Burkian faso के अंदर president Roch Marc Christian Kabore को यहाँ पे बंदी बना लिया गया है, ठीक है। सो, सोल्जर्स ने म्यूटिनी कर दी और इन्हें बंदी बना लिया गया। अच्छा, ये जो सोल्जर्स ने म्यूटिनी की है, बहुत सारे अलग अलग आर्मी बैरक्स के सोल्जर्स ने म्यूटिनी कर दी है। इन्होंने बोला ये जो मिलिट्री टॉप ब्रास है, मिलिट्री लीडरशिप है, ये हमारा ध्यान नहीं देती, इसको सैक करने की जरूरत है। और Burkian faso के अंदर एक ब्लडी जिहादिस्ट इंसर्जेंसी चल रही है, बहुत सारे टेरर ग्रुप एक्टिवेटेड हैं जो कि Burkian faso के एक बड़े इलाके पे कब्जाना चाहते हैं। तो इन सब चीजों को लेके president Roch Marc Christian Kabore के अगेंस्ट लोगों के अंदर भी गुस्सा था, मिलिट्री एलीट के अगेंस्ट लोगों के अंदर गुस्सा था। तो यहाँ पे सोल्जर्स ही सड़कों पर उतर आए और उन्होंने यहाँ पे कह दीजिए कि <clears throat> एक कूप टाइप का कर दिया। लेकिन इस कूप का प्रॉपर लीडर कौन है ये अभी निकल के नहीं आ पा रहा है। मिस्टर कैबोर जो कि प्रेसिडेंट है, इनके प्राइवेट रेजिडेंट के बाद कुछ गन शॉट्स आए, फिर एक हेलीकॉप्टर दिखा, फिर बाद में यह पता चला कि इनको अरेस्ट कर लिया गया। किसने अरेस्ट किया, किस सर्कमस्टांसेस में अरेस्ट किया, कूप का हिस्सा कौन कौन है, कूप हो भी रहा है कि नहीं हो रहा है, अभी कुछ भी क्लैरिटी नहीं है, सब रूमर्स चल रहे हैं। रीजन बीइंग कि मोबाइल इंटरनेट काट दिया गया है Burkian faso के अंदर। थोड़ा एक दो दिन बाद और क्लियर न्यूज इस पर्टिकुलर केस में निकल के आएगी। मिस्टर कैबोर जो कि प्रेसिडेंट बने थे 2015 में, वो पाँच साल बाद फिर से यहाँ पे इलेक्शंस जीते, लेकिन कहीं ना कहीं वो सक्सेसफुल नहीं रह पाए हैं जिहादिस्ट इंसर्जेंसी को रोकने के लिए।
और इस जिहादिस्ट इंसर्जेंसी के अंदर Burkian faso के लोग परेशान हो रहे हैं। तो मिलिट्री के जो सोल्जर्स है उन्होंने सॉल्यूशन ढूंढ लिया, प्रेसिडेंट को अरेस्ट कर लिया, लेकिन अब सरकार बना पाएंगे, कितनी रिप्रेजेंटेटिव सरकार बना पाएंगे, ये बड़ा क्वेश्चन रहता है। Burkian faso का अगर आप बॉर्डर देखो तो नॉर्थ में, वेस्ट में बहुत बड़ा बॉर्डर माली के साथ लगता है, नॉर्थ ईस्ट में बॉर्डर लगता है नाइजर के साथ, नॉर्थ सॉरी साउथ ईस्ट में बॉर्डर लगता है बेनिन के साथ, साउथ में बॉर्डर लगता है टोगो के साथ, घाना के साथ और आइवोरी कोस्ट के साथ। एक लैंड लॉक कंट्री है। अगर आप अफ्रीका का नक्शा देखो तो यहां पे आपको नजर आएगा कौन, Burkian faso. तो आप कह सकते हो कि ये वेस्ट अफ्रीका में है, या फिर कह लीजिए नॉर्थ वेस्ट अफ्रीका में है, ठीक है, सम, समवेयर अफ्रीका में अगर लोकेशन देखी जाए तो। और देखा जाए भाई तो इस बार जबरदस्त कूप हुए 2021 के अंदर। 1 फरवरी 2021 को म्यांमार में कूप हो गया था। अफ्रीका में कूप की बात की जाए तो 24 मई 2021 को माली में कूप हुआ है, ठीक है। 25 जुलाई 2021 को टूनिसिया में कूप हुआ है, ओके। 5 सितंबर 2021 को गिनी में कूप हुआ है, ममादी दोम्बोया ने किया है, प्रेसिडेंट अल्फा कॉन्डे थे। ये मैंने इंफॉर्मेशन आपके साथ कवर की थी अलग वीडियो में। फिर अगर आप देखो तो 25 अक्टूबर 2021 को सूडान में कूप हुआ है, जनरल अबल अब्दुल फताह अल बुरहान ने किया है और ओवरऑल अब्दुल्ला हमदोक को हटा दिया गया। और 24 जनवरी 2022 की न्यूज है, ऑलमोस्ट Burkian faso में कूप हो गया है, प्रेसिडेंट रॉच कैबोर को हटा दिया गया है। किसने हटाया है ये जानकारी अभी क्लियर नहीं, थोड़े दिन में क्लियर हो जाएगी। GS paper 2 international news में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट है China ends 52 aircraft sent sorry 52 aircraft towards Taiwan zone. ये न्यूज रह रह के आती रहती है कि चाइना अपने एयरक्राफ्ट को ताइवान के एयर डिफेंस आइडेंटिफिकेशन जोन में भेज देता है। तो भाई संडे को 39 पीएलए के एयरक्राफ्ट आए एडीआईएफ में और ती-, 13 और आए मंडे को। इन 39 पीएलए एयरक्राफ्ट में 34 जे फाइटर्स थे, जे सिक्सटीन चार इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर्स थे, एक एच सिक्स बॉम्बर था। और मंडे को 10 जे सिक्सटीन फाइटर्स आए थे, दो एच सिक्स बॉम्बर्स आए थे, एक Y eight anti marine aircraft आया था। ओके, तो इससे पहले भी ताइवान के एयर डिफेंस आइडेंटिफिकेशन जोन में चाइना अपने हवाई जहाज भेजता रहता है, ताइवान वाले अपने हवाई जहाज उड़ाते हैं, वार्निंग शॉट्स देते हैं और फिर चाइना वाले वापस लौट जाते हैं। ये अक्सर कर देखने को मिलता है। इस बार हवाई जहाज उड़ाने का, फाइटर जेट्स भेजने का रीजन क्या हो सकता है चाइना का? तो ऐसा बताया जा रहा है कि यूएस और जापान की रिसेंटली एक ड्रिल हुई थी और इस ड्रिल के अगेंस्ट गुस्सा दिखाने के लिए मोस्ट प्रोबेबली चाइना ने हो सकता है यहां पे हवाई जहाज भेजे हों। चाइना की अगर बात की जाए तो चाइना ताइवान को अपनी प्रोविंस समझता है और चाइनीज सिविल वॉर 1949 के बाद से ये दोनों अलग-अलग राज कर रहे हैं। हालांकि एक प्रकार का सेटलमेंट बना हुआ है दुनिया भर की कंट्रीज के ऊपर चाइना ने फोर्स डाल के ये बोला है कि Taiwan is not a different country और इसलिए दुनिया भर की कंट्रीज को तैपई नाम से बुलाती हैं, इसको ताइवान नाम से नहीं बुलाया जाता। ठीक है, ताइवान के अंदर राज है डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी का, जिसकी लीडर है साई इंगवेन। इन्होंने बोला कि भाई हम चाइना के साथ पूरी तरीके से नहीं मिलेंगे, अभी के लिए जो सिस्टम चल रहा है उसी सिस्टम को आगे फॉलो करेंगे। बीजिंग का यह बोलना है कि कभी ना कभी तो ताइवान हमारा पार्ट बन ही जाएगा, भले ही हमें फोर्स से बनाना पड़ जाए।
ठीक है, ये आपको ताइवान का नक्शा यहाँ पे नजर आ रहा है। जीएस पेपर टू में आपको न्यूज आपको काम आएगी। और आज की आखिरी न्यूज, Smriti Mandhana जी को बनाया गया है ICC women's cricketer of the year. अगर आप बात करो तो 2018 में ये women's ODI cricketer of the year बनी थी। इस बार ये ICC women's cricketer of the year बनी है अक्रॉस ऑल फॉर्मेट 2021 में। ऑब्वियस ये बात है, वुमेन्स की बात हो रही है। और ICC T twenty women's team of the year जो बनती है ना, उसमें Smriti Mandhana जी का नाम है। और भी कुछ नाम है, जैसे टैमी ब्यूमेंट इंग्लैंड की हैं, लिजे लेली साउथ अफ्रीका की हैं, गैबी लुइस आयरलैंड की हैं, रैशल हेहो, अच्छा सॉरी गैबी लुइस आयरलैंड की है और Smriti Mandhana इंडिया की। तो ICC women's cricketer of the year across all formats कौन है? Smriti Mandhana. ये एसएससी टाइप के एग्जाम्स में एक दो लाइंस में आपसे पूछ दिया जाता है। और भी कुछ इंफॉर्मेशन है, she is the only second women player to win the highest individual distinction in overall category. फिर ये वाइस कैप्टन भी है, तो she is the second Indian women player to bag an ICC award veteran fast bowler Jhulan Goswami. Jhulan Goswami को 2007 में ICC player of the year का अवार्ड मिला, तो उसके बाद दूसरे इंडियन वुमेन प्लेयर हैं जो कि यहाँ पे ये आईसीसी अवार्ड पाई है। शाहीन शाह अफरीदी जो है पाकिस्तान के, इनको ICC men's cricketer of the year का अवार्ड मिला है 2021 के लिए। जीएस पेपर वन स्पोर्ट्स में न्यूज आपको काम आएगी। Thank you for watching friends. आज की डेट में इतने ही न्यूज है। ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस लेक्चर को शेयर करिएगा, अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में देके जरूर जाइएगा। Okay, and if possible please click the join button, that is specifically very very helpful. Have a great day friends, good bye, ध्यान रखिए अपना।